इस convex lens को ध्यान से देखिए अक्सर ये question आपके competitive exam के अंदर आ जाते हैं जेए मेंस और नीट के अंदर आते हैं इवन ये board exam में भी देखा गया है इस lens को अगर मैं vertical cut करूँ तो focal length क्या होगा और अगर horizontal cut करूँ तो focal length क्या होगा answer हमें से बहुत सारे लोगों को पता होता लेकिन हम कई बार गलत answer कर देते हैं तो इसका एक तरीका बताता हूँ जो कि बहुत simple है trick याद रखे क्या है अब यहाँ पर H का मतलब क्या है horizontal और S का मतलब क्या है same यानि अगर मैं convex lens को horizontal cut करूँ तो मेरा focal length same रहेगा कोई change नहीं होगा और V का मतलब क्या है vertical और D का मतलब क्या है double यानि अगर हम vertical cut करते हैं तो नया focal length दो गुना हो जाएगा यानि की double हो जाएगा कैसा लगा बच्चो मज़ा है न comment करके जरूँ बताना हो रहे हैं और वी interesting physics के tricks के videos के लिए हमेश कर सब्सक्राइब जरू कर लेना मिलते हैं अगले वीडियो में जैन